वैन के थाप द्वारा लिखा गया पुस्तक Hindi audio super trader book. पाठ बत्तीस ट्रेडिंग सिस्टम के अलावा अन्य सिस्टम हर व्यवसाय में कई प्रणालियाँ होती हैं। एक प्रणाली से मेरा मतलब कुछ स्वचालित है जो वास्तव में लोगों को यह जानने में मदद करता है कि व्यवसाय चलाने में क्या करना है। उदाहरण के लिए, एक फास्ट फ़ूड रेस्तरां में कर्मचारियों को ग्राहकों का अभिवादन करने और एक मिनट के भीतर उनकी सेवा करने में मदद करने के लिए सिस्टम होंगे। इसमें भोजन तैयार करने, सफ़ाई करने, नकदी प्रवाह के प्रबंधन, आने वाली समस्याओं से निपटने आदि के लिए भी सिस्टम होंगे। आपके व्यापार व्यवसाय को भी ऐसी प्रणालियों की आवश्यकता है। नकदी प्रवाह उन प्रणालियों में सबसे महत्वपूर्ण नकदी प्रवाह और बजट के साथ करना है। आपके व्यवसाय को चलाने में कितना खर्च आएगा? हर महीने उपकरण की लागत क्या है? हर महीने इंटरनेट कनेक्टिविटी की लागत क्या है? आप डेटा के लिए क्या भुगतान करते हैं? आप शिक्षा के लिए क्या भुगतान करते हैं? सब्सक्रिप्शन के बारे में कैसे? आपके नियमित मासिक बहिर्वाह का और क्या हिस्सा है? शोध के समय और शायद आपके वेतन के बारे में क्या? यह सब आपको एक विचार देना चाहिए कि एक लाभदायक व्यवसाय करने के लिए आपको हर महीने क्या करने की आवश्यकता है। एक व्यापारी के रूप में आपका प्रति घंटा वेतन क्या है? क्या आप न्यूनतम वेतन से कम कर रहे हैं? आपकी तनख्वाह क्या है? इन सब का उत्तर, या कम से कम सुनियोजित, आपकी व्यावसायिक योजना में बहुत विस्तृत तरीके से दिया जाना चाहिए। ग्राहक संबंध प्रणाली दूसरों के लिए व्यापार करते समय आपको ग्राहक प्राप्त करने की आवश्यकता होगी। आपको अपने व्यवसाय के किसी प्रकार के विपणन की आवश्यकता होगी। आप लोगों को कानूनी रूप से कैसे बताएँगे कि आप उनके लिए क्या कर सकते हैं? यह एक संपूर्ण योजना या कम से कम आपकी व्यावसायिक योजना का एक भाग होना चाहिए। इसके बाद आपको यह जानना होगा कि अपने ग्राहकों को कैसे खुश रखा जाए। आप नियमित रूप से कॉल करने वाले ग्राहकों के साथ आपके व्यापार के बारे में प्रश्नों के साथ कैसे व्यवहार करेंगे? यह एक वास्तविक व्याकुलता हो सकती है। आपके ग्राहकों द्वारा आपको कॉल करने की आवश्यकता को कम करने के लिए आप क्या करेंगे? उदाहरण के लिए, हो सकता है कि आप उनके पास साप्ताहिक या मासिक समाचार पत्र भेजना चाहें। आप उन्हें परिणामों की रिपोर्ट कैसे करेंगे? जब आपके परिणाम खराब होंगे तो आप चीज़ों का प्रबंधन कैसे करेंगे? उतना ही महत्वपूर्ण, जब आप अच्छा करते हैं और आपके ग्राहक उत्साहित होते हैं और चाहते हैं कि प्रदर्शन जारी रहे तो आप चीज़ों को कैसे प्रबंधित करेंगे?
बैक ऑफ़िस मैनेजमेंट अगला मुद्दा आपका बैक ऑफ़िस है। आप अपने ग्राहकों पर कैसे नज़र रखेंगे? आप उन्हें बयान कैसे भेजेंगे? आप अपने प्रदर्शन पर कैसे नज़र रखेंगे? खासकर यदि आप बहुत से अलग अलग खातों का प्रबंधन कर रहे हैं। आप बही खाता पद्धति कैसे करेंगे? ये कुछ ऐसे प्रश्न हैं जिनका उत्तर आपको अपने बैक ऑफ़िस के संबंध में देना होगा। इसके लिए आपको योजना बनाने की ज़रूरत है। डेटा प्रबंधन आप अपने डेटा का प्रबंधन कैसे करेंगे? क्या होगा अगर डेटा में त्रुटियाँ हैं? क्या होगा यदि आपके व्यापार पूर्ति में त्रुटियाँ हैं? आप डेटा से कैसे निपटेंगे? क्या आपका ऐतिहासिक परीक्षण निर्णय लेने के लिए पर्याप्त है? उदाहरण के लिए, यदि आप 30 वर्षों के 500 डेटा का परीक्षण करते हैं तो क्या आप आज के 500 पर परीक्षण कर रहे हैं या 500 डेटा का परीक्षण कर रहे हैं जो वास्तव में आपके परीक्षण के वर्षों के लिए मौजूद था? क्या आपका डेटा विभाजन, लाभांश और किसी अन्य समायोजन के लिए जिम्मेदार है? यदि आप मुद्राओं का व्यापार कर रहे हैं तो क्या आपके पास 24 घंटे का डेटा है? कितनी दूर के लिए? यदि आप वायदा कारोबार कर रहे हैं तो क्या आपके पास निरंतर अनुबंध हैं? यदि आपके द्वारा परीक्षण किए जा रहे डेटा में त्रुटियाँ हैं या इससे भी बदतर, आपके द्वारा व्यापार किए जा रहे डेटा में त्रुटियाँ हैं तो क्या होगा? आपकी क्या योजना है? शोध करना चल रहे शोध के संचालन के बारे में आपकी क्या मान्यता है? उन प्रणालियों को देखें जिनसे आप खुश हैं और निर्धारित करें कि वे छह बाज़ार स्थितियों में कितनी अच्छी तरह काम करेंगे। क्या आपके पास कुछ ऐसा है जो हर स्थिति में अच्छा काम करेगा? यदि आप नहीं करते हैं तो कुछ विकसित करने के लिए आपकी क्या योजना है, या क्या ऐसी कुछ शर्तें हैं जिनमें आप नकद में जाएँगे? संचालन आप व्यवसाय कैसे चलाएँगे? आपके व्यवसाय के लिए कौन से उपकरण आवश्यक हैं? आप कैसे सुनिश्चित करेंगे कि सब कुछ काम करता है? क्या आपके पास अन्य जिम्मेदारियाँ हैं? और यदि हाँ, तो आप उन्हें अपने व्यवसाय संचालन के साथ कैसे समन्वयित करेंगे? यदि व्यवसाय के किसी महत्वपूर्ण पहलू के साथ कुछ महत्वपूर्ण गलत हो जाता है तो आप क्या करेंगे? ये कुछ ऐसे कई प्रश्न हैं जिनका उत्तर आपकी व्यावसायिक योजना के संचालन अनुभाग में दिया जाना चाहिए। संगठन और प्रबंधन आप अपने व्यवसाय के लिए किस प्रकार के संगठन का उपयोग करना चुनेंगे? एकमात्र स्वामी, निगम, एक सी निगम के साथ एक सामान्य भागीदार के रूप में सीमित भागीदारी? क्या आप ट्रेडर का दर्जा चुनेंगे? यह सब कैसे काम करेगा? इसके अलावा, क्या आप यह सब स्वयं करेंगे या आपके पास कर्मचारी होंगे?
यदि आप स्वनियोजित हैं तो व्यापार के माध्यम से असीम रूप से अमीर बनना मुश्किल है क्योंकि आपको अभी भी काम करना है। हालाँकि, यदि आप एक ऐसी प्रणाली तैयार कर सकते हैं जिसे आपके कर्मचारी आपके लिए चला सकें, तो ये एक और कहानी है।